Hello and welcome to my channel. मैं एना फॉर बीकॉम स्टूडेंट। मैं आज आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आई हूँ, जिसके अंदर हम करेंगे tax planning income tax chapter twelve इसके एग्जामिनेशन क्वेश्चन। हमने जो हमारी पिछली वीडियो थी उसके अंदर question first and question second complete किया था जो एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं। और आज के वीडियो में हम करेंगे question third, fourth and fifth जो एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं। इसके बाद इसका हम शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन करेंगे। तो क्वेश्चन थर्ड हमारा क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो पहले चैनल को जाकर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें फॉर न्यू अपडेट्स। और अगर आपने जो हमारे पहले जो मैंने आपको दो क्वेश्चन करवाए थे, अगर आपने वो नहीं देखी है वीडियो तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं question third. Tax planning is a legal and moral way of tax saving. Tax planning क्या होता है? Tax planning का मतलब क्या होता है कि टैक्स लाइबिलिटी को रिड्यूस करती है Tax planning. तो ये भाई हमारी सेविंग्स को इंक्रीज करेगी। Discuss this statement and state the importance of tax planning. इस स्टेटमेंट को डिस्कस करके हमारी जो इंपॉर्टेंस है Tax planning की वो एक्सप्लेन करनी है। How does tax planning differ from the tax evasion. Tax planning कैसे अलग है टैक्स इवेजन से? टैक्स इवेजन का मतलब होता है टैक्स की चोरी। Define difference between tax avoidance and tax planning and difference between tax planning and tax evasion, इन दोनों के बीच में हम डिफरेंस पढ़ेंगे। जो ये स्टेटमेंट दी गई है tax planning is a legal and moral way of saving, tax saving is quite true, क्योंकि ये ट्रू है क्योंकि ये हमारी जो टैक्स की लाइबिलिटीज़ होती है उनको रिड्यूस करता है, हमारे टैक्स के बर्डन को कम करता है। Tax planning is a technique by which a person can reduce tax liability violating in any way of legal provision. कोई भी एक्ट को वॉयलेट किए बिना, कोई भी एक्ट को तोड़े बिना वो अपने टैक्स को कम कर सकता है with tax planning. Tax planning क्या है, डिफाइन किया गया है arrangement of one financial affairs in a way that burdens of taxation in an assessee as a far as possible by minimised without violating any way of legal provision. कोई भी लीगल प्रोविजन को तोड़े बिना रिलीफ, रिबेट्स, जो भी हमारी डिडक्शंस दी जाती है, एजम्पशंस दी जाती है परमिटेड अंडर this act, उनको फॉलो करके हमारी जो टैक्स है उसको कम करता है Tax planning. जो rebate, rebate, relief and deductions हैं, अजम्पशंस हैं, ये सारी मैं आपको टैक्स के अंदर करवा चुकी हूँ। टैक्स प्रोड्यूस एंड प्रैक्टिसेस जो हमने पार्ट सेकंड स्टार्ट कर रखा है सिक्स टाइम के अंदर जो आता है, अगर आपने वो नहीं देखी है वीडियो तो आप जाके वहाँ पे चेक कर सकते हैं। चैनल के ऊपर मैंने पूरी प्लेलिस्ट क्रिएट, क्रिएट कर रखी है। इसके बाद in fact the deduction, assumption, rebate and relief है have been provided in the legislature, legislator to achieve certain social and economic goal. मतलब ये हमारी जो सोशल जो इकोनॉमिक गोल्स होते हैं उनको अचीव करने में हेल्प करता है। इसका ऑब्जेक्टिव होता है कि इकोनॉमी इंक्रीज हो Tax planning के थ्रू, लीगल राइट्स हैं, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को फुलफिल करता है। The objective of tax concession is develop to economic backward, जो भी हमारी बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स हैं, बैकवर्ड स्टेट्स हैं, उनको डेवलप करने में हेल्प करता है हमारा Tax planning, टैक्स को रिड्यूस करके। For example section eighty I B of the Income Tax Act 1961 provides deductions and gross total income in respect of profit newly established industry undertaking industry backward state and industry backward district. कोई भी बैकवर्ड जो डिस्ट्रिक्ट है, बैकवर्ड स्टेट के अंदर कोई भी इंडस्ट्री एस्टेब्लिश की गई है, नई इंडस्ट्री एस्टेब्लिश की है, तो वहाँ पे वो रिबेट और रिलीफ देते हैं, रिबेट दी जाती है बैकवर्ड इंडस्ट्री, बैकवर्ड जो डिस्ट्रिक्ट के अंदर कोई भी उन्होंने ग्रोस टोटल इनकम के अंदर उसको डिडक्शन दी जाती है बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट या बैकवर्ड स्टेट के अंदर कोई भी नई इंडस्ट्री एस्टेब्लिश की है तो। इसके अंदर क्या है कि मान लीजिए if an individual या H of Hindu undivided family saves the amount invest or deposit in the prescribed schemes, he can be deductions GTI, ATC, ATC. The deductions have been provide coverage saving and investment. जो हम डिडक्शंस देते हैं उनकी इनकम के अंदर वो हमारी क्या करती है, डेवलप करती है कंट्री को, इकोनॉमिक सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट को इंक्रीज करती है, इकोनॉमिक हमारी इकोनॉमी डेवलप होगी उसकी कंट्री की। Thus if a person have an advantage to afford aforesaid deductions, they then he had not only reduced his tax liability but also help in achieving the lawful social and economic ethical objective of the law. जो भी हमारे एथिकल सोशल ऑब्जेक्टिव हैं उनको अचीव करने में ये हेल्पफुल रहता है। Thus tax planning is an act within the four corners के अंदर ये एक्ट करता है and it is a not culpable device to avoid the tax. ऐसा नहीं है कि हम उसको अवॉइड करते हैं, टैक्स को हम पे करते हैं, बट हमें कुछ डिडक्शंस मिल जाते हैं, कुछ रिबेट एंड रिलीफ प्रोवाइड हो जाते हैं। Tax planning का और टैक्स अवॉइडेंस का क्या मतलब होता है हमने पहले क्वेश्चन के अंदर कर चुके, करवा चुके हैं आपको, आप लोग कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो फिर भी नहीं देखी है तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। और इंपॉर्टेंस ऑफ Tax planning क्या होगा, प्रीवियस हमने जो हमारा सेकंड क्वेश्चन था उसके अंदर कर चुके हैं इंपॉर्टेंस क्या क्या है इसकी। अब हम करेंगे difference between Tax planning and tax evasion. Difference क्या होगा Tax planning and tax evasion के अंदर। Tax planning is an act of with four corner act, ये फोर कॉर्नर एक्ट है। इसके अंदर क्या है, अचीव करते हैं हम सोशल एंड इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स, जो भी हमारे बिना कोई भी क्रूएल डिवाइस एंड अवॉइड करे बिना टैक्स, या ना तो टैक्स की चोरी करे बिना या फिर ना टैक्स को अवॉइड किए बिना हम टैक्स को कम करते हैं। टैक्स इवेजन का मतलब क्या होगा, टैक्स की चोरी, deliberate attempts to on the part of tax payer in percentage in the fact of, मतलब फ्रॉड करके अकाउंट्स को, मतलब कि आपकी जो रियल इनकम है उसको शो ना करके टैक्स की चोरी करना। ऑब्जेक्टिव क्या होगा इसका, एक legal Tax planning is a legal right and social responsibility, इनकी लीगल राइट और सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। By tax planning certain social and economic objective are achieved. Tax planning के थ्रू आप हमारे जो भी सर्टेन ऑब्जेक्टिव होते हैं उनको हम अचीव कर सकते हैं। टैक्स इवेजन का मतलब क्या होगा, टैक्स इवेजन एक लीगल ऑफेंस है कपल्ड विद द पेनल्टी। अगर हम टैक्स इवेजन करते हैं, टैक्स की चोरी करते हैं और हम चोरी करते हुए पकड़े जाते हैं तो हमें पेनल्टीज़ पे करनी पड़ेंगी, पेनल्टीज़ पे करनी पड़ती हैं इसकी वजह से जब हम टैक्स की चोरी करते हैं। इसके बाद कंट्रीब्यूशन इकोनॉमी के अंदर कितना कंट्रीब्यूशन होगा उनका। Tax planning helps in economic development of country. जो हमारी Tax planning होती है वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट, कंट्री का इकोनॉमिक डेवलप के, डेवलपमेंट के अंदर हेल्प करती है। Funds of investment desired channel, जो भी डिजायर्ड चैनल उनको फंड्स प्रोवाइड करवाती है, एडिशनल जो भी फंड्स हैं उनको प्रोवाइड करवाती है। टैक्स इवेजन क्या करती है, जनरेट करती है ब्लैक मनी, काला धन क्रिएट करती है, क्योंकि हम वो जो हमारी टोटल इनकम है उसके अंदर से हमारी पूरी हम टोटल इनकम अपनी शो कर ही नहीं रहे हैं, तो जो बची हुई इनकम है जिसका हमने टैक्स, जिसके ऊपर हमने टैक्स पे नहीं किया, तो वो जो बची हुई इनकम है वो क्या हो गया, काला धन।
Black money which is generally utilise for the smuggling के लिए जो यूज़ की जाती है जनरली या फिर लग्जरी कोई भी चीज़ है एक्सपेंसिव कोई भी चीज़ है, उनके लिए यूज़ की जाती है। Knowledge require requirement tax planning requires knowledge relevant act social economical political situation in the country. Tax planning क्या रिक्वायर करती है? वही रिलीवेंट जो भी हमारे एक्ट्स हैं सोशल इकोनॉमिकल पॉलिटिकल सिचुएशन है कंट्री की, वो सारी चीज़ें लीगली होती है, ये सारी चीज़ें नॉलेज होती है इनको एक्ट के बारे में जो भी एक्ट होते हैं। टैक्स इविजन के अंदर क्या होगा? रिक्वायर ब्लोडनेस इन द मतलब इनको ये पता होना चाहिए कि हम कैसे उनको मतलब कैसे हम टैक्स की चोरी कर सकते हैं, किस तरीके से हम टैक्स की चोरी कर सकते हैं, किस तरीके से हम उसको कम टैक्स कैसे हम अपना मतलब हमारी मनी को हम कैसे छुपाएँ, हमारी इनकम हम कैसे शो ना करें। इफ़ेक्ट क्या पड़ेंगे? Tax planning enjoys his fruits freely and he does not suffers from high blood pressure. मतलब इसके भाई अपनी जो भी फ्रूट्स वगैरह हैं उनको एंजॉय कर सकते हैं। इससे अगर हम Tax planning करेंगे मतलब हमें कोई भी टेंशन नहीं होगी कि हमने भाई टैक्स पे नहीं किया है, हमारे पूरी जो इनकम है उसके ऊपर हमने पूरा टैक्स पे किया है, तो हमें कोई भी स्ट्रेस नहीं होगा, हमारा ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ नहीं होगा। बट अगर हम टैक्स की चोरी करेंगे, ये नहीं होता कि हम कोई भी गलत काम करेंगे तो हमें हमारे मन में एक डर रहता है कि क्या पता हम पकड़े जाएँ। जैसे मान लीजिए ये नहीं कहते कि अगर कोई बंदा गलती में होगा तो वो है ना अलग से डरेगा, उसकी आँखों में अलग से डर दिखाई देगा, वो अलग से ही मतलब उसके वो डर ऐसा होगा उसके मन में, बिल्कुल उसका ब्लड प्रेशर हाई हो जाएगा। बट अगर आप गलती में नहीं है तो आपको चाहे सौ बंदों के आगे खड़ा कर दिया जाए तो भी आप ये बोलोगे कि मेरी कोई फॉल्ट है ही नहीं, मैं कोई गलती में हुई नहीं, तो उसके मन में कोई भी डर नहीं होगा क्योंकि भाई उसने कोई गलती की ही नहीं है। तो that's why अगर आप टैक्स की चोरी करोगे रिमेन ऑलवेज ए टेंशन, आपके पास पूरी tension of search and surgery मतलब सर्जरीज होती रहेंगी, आपके पास पूरी टेंशन होगी उस चीज़ की। और अगर आप अच्छे काम कर रहे हो, अच्छा सब कुछ कर रहे हो, आप होनेस्ट हो, तो एक बार मान लीजिए आपके साथ बुरा हो भी सकता है। मैं ये नहीं कहती अच्छे लोगों के साथ बुरा नहीं होता, अच्छे लोगों के साथ ज़्यादा बुरा होता है, बट मान लीजिए एक बार हो गया वो बुरा, लेकिन ये नहीं कहते कि बुराई का समय जो होता है वो कम ही होता है। मान लीजिए वो कहते हैं ना समय है ये तो बीत जाएगा, कोई बात नहीं, समय बिताने की चीज़ होती है। अगर अच्छा है तो भी बिता लो, बुरा है तो भी बिता लो, क्योंकि समय बहुत ज़्यादा बिता, आप जितना बिताएँगे उतना बीतता चला जाएगा। और ये नहीं है कि अब आप ये सोचोगे कि हम टैक्स की चोरी करें, हम कितना भी, मतलब उस चीज़ से आपको स्ट्रेस ही रहेगा, स्ट्रेस के अलावा उस चीज़ से आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। आपके साथ कुछ बुरा हुआ भी है तो उसको भूल जाओ, जितनी जल्दी भूल सको उतनी जल्दी भूल जाओ, उस चीज़ को याद मत रखो। एक कविता हमने पढ़ी थी हिंदी के अंदर, शायद पता नहीं सेवेंथ या एट्थ क्लास के अंदर थी, कि छाया मत छूना दुख होगा दुख दुगना, कि जो बीता हुआ कल है उसको याद मत करना क्योंकि उससे दुख आपका जो है वो दुगना ही होगा, चाहे वो बीता हुआ कल आपका अच्छा ही क्यों ना हो। अच्छा, और मान लीजिए अब आपका बुरा चल रहा है और बीता हुआ कल आपका अच्छा था तो आपको दुख दुगना ही होगा। अगर आपका बीता हुआ कल बुरा था और अब अच्छा है तो आप बीते हुए कल को फिर याद करके ये सोचोगे यार वो कितने ख़राब दिन थे। तो इसी वजह से बीत गया जो बीत गया, अभी जो प्रेजेंट में है वो आपको देखना चाहिए। मैं थोड़ा ज्ञान में चली गई तो हम अपने वापस से अपनी वीडियो पे आते हैं, जो हमारा टॉपिक है उस पर आते हैं। Difference between tax planning and tax avoidance. अब हमारी Tax planning और टैक्स अवॉइडेंस के बीच में क्या डिफरेंस होगा? Tax planning is an attempt to reduce the tax liabilities of the using a separate of law. Tax planning का मतलब क्या होता है, जो मैंने आपको बता चुकी हूँ, रिड्यूस करती है हमारी टैक्स लाइबिलिटी को लॉ को यूज़ करके। टैक्स अवॉइडेंस का मतलब क्या होता है, reduce to tax avoidance is an attempt to reduce the tax liability of using loopholes of the law. Loopholes जो होते हैं लॉ के, उनको यूज़ करके उनको टैक्स को अवॉइड कर देते हैं वो लोग। जैसे मतलब क्या मतलब हो गया इसका लो फॉल्स का मतलब कि भाई ये दिखा दिया कि मैंने यहाँ पे डोनेशन दे दिया, यहाँ पे मैंने ये कर दिया, लो फॉल्स को यूज़ करके भाई अब हम टैक्स हमें कम देना पड़ेगा, या फिर हमने यहाँ चैरिटी में इतने पैसे दे दिए तो उस वजह से टैक्स को अवॉइड कर देते हैं वो लोग। कंसिडरेशन ऑफ लॉ का मतलब क्या होगा, it includes fair abundance of the law, मतलब ये फेयरली हर एक चीज़ को दिखाते हैं। इसके अंदर फॉल होता है play with the law, law के अकॉर्डिंग लॉ से ये फॉल करते हैं। बेनिफिट्स क्या होंगे, tax planning provides benefits for long term. अगर हम Tax planning का यूज़ करेंगे तो हमें लंबे समय तक बेनिफिट चलता रहेगा। मान लीजिए हम टैक्स अवॉइड या टैक्स इवेजन करते हैं तो ये नहीं कहते फ़ायदा हो रहा है सिर्फ एक टाइम तक, उसके बाद हमें फ़ायदा होना बंद हो जाएगा। Tax avoidance provide benefit for the short times के लिए प्रोवाइड करवाएगा। Needs it is a durable, durable है बट it is avoidable, हम उसको अवॉइड भी कर सकते हैं टैक्स अवॉइडेंस को। इसके बाद है as our society has become money society, whatever the evils of the black money may be, it has become a part of life of the most of the people and in near furthers there is the no hope of putting a check on it. मतलब हम-, हमारी जो सोसाइटी है वो पैसे की सोसाइटी है, तो ब्लैक मनी अगर कोई छुपाता भी है तो उसका चेक नहीं होता है। बट अभी तो जो मोदी जी ने वो पैसे ही बंद कर दिए थे तो वो सारी ब्लैक मनी वो ख़त्म ही हो गई थी, क्योंकि ब्लैक मनी को लोग फिर बैंक में जमा करवा नहीं सकते हैं और बाहर उसको फिर कोई काम की रही नहीं थी वो। इसके बाद है write a detail note on the tax management. अब टैक्स मैनेजमेंट के ऊपर पूरा डिटेल नोट हमें बताना है। टैक्स मैनेजमेंट का मतलब क्या होता है, tax management is the first step towards the planning. Tax management पहला जो स्टेप है वो प्लानिंग के अंदर पहला जो हमारा स्टेप है वो टैक्स का मैनेजमेंट है। The primary aim of tax planning is minimize in evidence of tax. Whatever main aim of the tax management in complex with the legal formality, tax management include the following matter. To complete legal formality, जो भी लीगल फॉर्मेलिटी है उनको कंप्लीट करना। To take step to avail various benefit of tax, जो भी हम स्टेप्स लें कि हमारे जो टैक्स के बेनिफिट है वो हमें मिले। To save S S C for the consequences not compliance of the statutory duties, example saving of the penal interest, penalties of the, मतलब जो भी हमारी पेनल्टीज वगैरह उनको सेव करें, सेव करें एसएससी की जो पेनल्टीज है, मतलब हमें पेनल्टी पे करनी ही ना पड़े। The review of official order and it require to apply of rectification of mistake, filing appeals, request of revisions और of a case. मतलब हम रिव्यू दें कि वो ऑफिशियल जो हमारा ऑर्डर मिला था उसके अंदर मिस्टेक क्या है, फीलिंग हमने अपील की या नहीं की है, रिक्वेस्ट कैसी है हमारी, revisions of settlement in case. इसके बाद terms as terms covered under tax management, कौन कौन सी टर्म्स कवर होती हैं टैक्स मैनेजमेंट के अंदर। सबसे पहले deduction at a source, deduction of tax at a source, it includes क्या, deduction at a tax of at a source के अंदर क्या इंक्लूड किया जाएगा, salary, interest on security, dividend, interest other than the interest on the securities etcetera. इसके अंदर मैं आपको ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगी क्योंकि आपको ये चीज़ें पॉइंट टू पॉइंट याद करनी पड़ेगी Income Tax के अंदर। Collection of tax at a source, every person being a seller should collect tax at a source from the buyer of the following goods: alcohol, liquid, liquor of human consumption, tendu leaves, timber obtained, timber obtained under forest lease etcetera. Payment of tax includes the following: advance payment आपने दे दी है टैक्स की। Assessee who is liable to pay tax and during a financial year 10,000 और मोर हैन इज, मतलब उसने एडवांस पेमेंट कर दी है। Tax on self assessment before furnish the return of the income of assessee should compute the tax on the total income and interest payable under the provision of this act. Delay in the filing of return of the any default, delay in payment of advance, आपने पे, एडवांस पेमेंट में डिले कर दी है, डिफॉल्ट आ गया कोई भी आपकी पेमेंट के अंदर। Payment of on demand, when a notice demand, demand is received from the department the amount should be paid in the, जो अगर उन्होंने डिमांड की है उस चीज़ की पेमेंट अगर आपको करनी है तो आपको जो नोटिस मिला है within thirty days service of notice within specified period notice of demand in case में भी तो आपको वो फिलफिल करनी पड़ेगी। उसके बाद ऑडिट ऑफ अकाउंट, हम कैसे उन अकाउंट्स को ऑडिट करवाएंगे। In all the cases audit of account is not necessary, हर एक केस के अंदर ऑडिट ज़रूरी नहीं है necessary. However, in the previous year where all total turnover of gross receipt in the business exceed 60 lakh in the provision of exceed 15 lakh of the audit of the accounts is compulsory. मतलब कुछ केसेस के अंदर 60 लाख से ज़्यादा या फिर आप प्रोफेशन बिजनेस के अंदर आपकी जो इनकम है वो 60 लाख से ज़्यादा हो गई है, प्रोफेशन के अंदर आपकी इनकम जो 15 लाख से ज़्यादा हो गई तो आपको ऑडिट ऑफ जो अकाउंट है वो कंपलसरी हो जाएगा। ऑडिटिंग एक पूरा सब्जेक्ट होता है, बीकॉम के अंदर ही आता है। अगर आपको उनके भी नोट्स चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपको उसके भी नोट्स ज़रूर प्रोवाइड करवाऊंगी। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, फिफ्थ क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का और इस चैप्टर का भी। उसके बाद इस चैप्टर के हम शॉर्ट क्वेश्चन आंसर करेंगे। ये क्या है, what is tax planning. Tax planning हम कर चुके हैं। Explain its characteristic and importance, difference between tax planning and tax management हम पढ़ चुके नहीं, टैक्स मैनेजमेंट का डिफरेंस हमने नहीं पढ़ा है tax planning and tax management का, वो हम इस क्वेश्चन के अंदर पढ़ेंगे। Charity the difference between the tax planning and tax management, हम डिफरेंस बताना हमें tax planning and tax management के अंदर। तो मैंने आपको बताया कि टैक्स प्लानिंग हम फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर पढ़ चुके हैं।
कैरेक्टरिस्टिक्स एंड इंपॉर्टेंस हम Tax planning की सेकंड क्वेश्चन के अंदर पढ़ चुके हैं। अब हम पढ़ेंगे difference between tax planning and tax management. Tax planning और टैक्स मैनेजमेंट के अंदर क्या डिफरेंस होगा? सबसे पहले scope. Tax management is a part of tax planning. Tax management जो है वो टैक्स Tax planning का पार्ट होता है। It is scope of wide scope है इसके। बट टैक्स मैनेजमेंट क्या है? Tax scope, the scope of tax management is limited. इसके जो लिमिटेड स्कोप होते हैं, बट जो टैक्स मैनेजमेंट है वो पार्ट होता है Tax planning का। इसके अंदर क्या है, कंपल्शन क्या है? Tax planning is not required for each S S C. Tax planning जो है हर एक एस एस सी के लिए ज़रूरी नहीं। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो don't forget to like, share and subscribe my channel. Thank you for watching my video.